मित्रो नमस्कार मैं हूँ आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दी कभी नंदन करता हूँ एस्ट्रो तक की खास प्रस्तुती कमल नंदलाल के महा उपाय जो आपके जीवन को सरल सुगम और सफल बनाए दोस्तों इस प्रोग्राम का उद्देश ही आपके जीवन को सरल सुगम और सफल बनाना है इस प्रोग्राम का उद्देश है आपके जीवन में जो जटल से जटल समस्या हैं उनका सरल से सरल समधान करना और इसी के तहट हम आपके लिए कभी पर्वों के अधार पर, कभी आपकी समस्याओं के अधार पर, कभी दिनों के अधार पर, कभी नक्षत्रों के अधार पर विशेश महा उपाई लेकर आते हैं और आज का हमारा उपाई भी बड़ा खास है और आज का हमारा टॉपिक बड़ा खास है सावन के शुक्रवार धन लक्ष्मी करेंगी धन की बरसाथ जयां ऐसा क्या होगा और विशेश ऐसा क्या होने जा रहा है देखिए आज बहुत ही खास आपको बताने जा रहे है कि सावन का महिना शुरू हो गया है और सावन की दूज जो होती है और शुक्रवार का दिन जो होता है वो विशेश खास इसलिए है क्योंकि चंद्रमा का नक्षत्र है दूज तिति भी चंद्रमा से संबंदित है और सावन भी चंद्रमा का महिना है और चंद्रमा और लक्ष्मी का कनेक्शन बहुत जबरदस्त है आपने देखा होगा शरत पुर्णिमा के दिन भी लक्ष्मी का आगमन होता है प्रत्फी पर इसी प्रकार सावन में शुक्रवार का बड़ा महत्पा है जिस प्रकार से सुमवार और शनिवार का महत्पा है सावन में उसी प्रकार से शुक्रवार का भी उतना ही बड़ा महत्पा है और सावन के महिने में शुक्रवार पर दिवी महालक्ष्मी के पूजन का अत्यादिक महत्पा बढ़ जाता है क्योंकि इन्हें कहा गया जल जा ये जल की दिवी है और आस्मान से अमरत रूपी जल जो है वो सावन में बरसता है महालक्ष्मी के आठ सो रूपों में से धन की लक्ष्मी का स्थान बहुत महत्पून है अधिकमाई के बावजूद भी अगर धन की बचत नहीं उपारी है तो ऐसे में सावन के महीने में शुकरवार पर महालक्ष्मी की पूजा उपासना बड़ी कारगर मानी गई है कुछ छोटे-चोटे उपाई बहुत कारगर माने गए है सावन के सभी शुकरवार महालक्ष्मी के निमित वरत पूजा रुपाय करने से पूरे साल भर तक घर संसार जो है वो धन से भरा रहता है और सोला शुकरवार का जो वरत होता है सोला शुकरवार और सोला सोमबार दोनों ये दोनों वरत जो होते हैं ये इन ही चार महिनों में होता है तो यह जो 16 शुकरवार कवरता है महालक्षमी या वैभवलक्षमी के निमद यह भी इसी महीने में सावन से ही शुरू होता है और विशेश आपको बता दूं कि سावन के महीने में विशेश रूप से खीर का प्रसाद बहुत विशेश माना जाता है लक्ष्मी के निवेद और विशेश रूप से लक्ष्मी की जो उपासना होती है जल, दूद, दही, शहद, चीनी, चंदन, बिल्वगिरी, कमलगटे, धूप, दीप और दक्षना के साथ लक्ष्मी का पूज़न किया जाता है रात्री काल में घी और करकूर सहित धूप के आरती करके लक्ष्मी का गुणगान किया जाता है सावन के शुकरवार पर धनलक्ष्मी की पूज़ा उपायों से संचत धन में व्रद्धी होती है पैसों की कमी दूर होती है, जीवन धन्धान और वैभव से भर जाता है तो अब आपको बताते हैं कैसे करें शौट फॉर्म में पूज़न महालक्ष्मी का और क्या उपाय करें देखें घर के इशान कोण में जो इश्वर की दिशा होती है क्योंकि सावन में सबसे जागरत यही दिशा है इस दिशा में गुलाबी वस्तर बिचा लें और महालक्ष्मी का चितर और श्रीयंतर अगर आपके पास है तो उसे स्थापित करके उसका पंचपचार पूजन करें गर के मंदिर में ही अगर महालक्ष्मी का चितर है आपके पास में तो उसे कही आप शोड़ुश बचार पूजन करें क्योंकि सोलहा का फिँगर बहुत जरूरी है ध्यान से सुनियागा सोलहा का फिगर और खास क्या है देखे नारियल तेल में थोड़ा सा उत्र में लाकर उसका दिपक करें नारियल तेल, क्योंकि उसे शरीफल कहा गया है, जान से सुनियेगा इस बात का, गुलाब की धूप करें, गुलाब के ही फूल चड़ाएं, और खीर जरूर, खीर का भोग जरूर लगा है, क्योंकि खीर के बगेर महालक्षमी का पूजन, और अगर खीर ना हो पाए, तो किसी भी दूद से बनी मिश्ठान का जरूर भोग लगाएं, और एक विशेश मंत्र आपको बता रहा हूँ, इससे इंद्र भी मोहित हो जाते हैं, यह धनलक्षमी का विशेश मंत्र हैं, तो क्या करें आप, महालक्षमी पर सोलह कमल गट्टे चड़ाएं, और चड़ेवे जो कम शुकरवार इस उपियोग को कर सकते हैं, इन कमल गट्टों को खटा करते जाएं, और यह विशेश रूप से यह जो कमल गट्टे हैं, यह दिपावली के समय पर बड़े विशेश काम आते हैं, कार्तिक पूर्णिमा पर जो दिव दिपावली कराती हैं, उस पर बड़े काम आते हैं, शरद पूर्णिमा पर यही जो कमल गट्टे हैं, विशेश काम आते हैं, तो यह जो 16 शुकरवार हैं, चत्रमास के, इसमें सावन का यह पहला शुकरवार है, तो एक विशेश मंत्र का जाब जरू करें, ओम श्रीम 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 इंद्र मोहिने नमाह, आश्वस कि नमोढ करें इसमें, पूर्णिम श्रीम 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 श्रीम, जोड़ में अलोड़त был na my將 झी यह जो 1460 के विशे भी जे si youngest और सकते हैं, उन्मोगता श्रीम का आते हैं, चर्शब झेएंदे बासे का विशे औराश हैं, यह fase 5100 के से чक्